Hello friends, welcome YouTube channel में आपका स्वागत है। फिर से मैं एक नई वीडियो के साथ आ चुके हैं, अपडेटेड वीडियो के साथ आ चुके हैं। आज जो वीडियो की आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही प्यारी सी जो अपडेट है वो आप सभी के साथ लेकर आ चुका हूँ। यानी कि फिर से आप सभी के लिए एम्स की तरफ से आपको यहाँ पर जो वैकेंसी है वो आपको प्रोवाइड की गई है। यानी कि एम्स रायपुर की तरफ से आपको यहाँ पर जो वैकेंसी है वो आपको देखने को मिल जाएगी। ठीक है, इस वैकेंसीज के अंदर आपको मैं बता दूँ, नर्सिंग वाले जो कैंडिडेट हैं वो भी इस वैकेंसीज के लिए एलिजिबल्स रहेंगे। पोस्ट का नाम क्या रहने वाला है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको मैं बता दूं, ये भर्ती भी आपकी क्या रहेगी, मेरिट के आधार पर रहेगी। ठीक है, यानी कि इस भर्ती के अंदर भी आपका कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम है वो आपका नहीं होने वाला है। बिना कोई कॉम्पिटेटिव एग्जाम के आपके यहाँ पर जो भर्ती है वो आपकी करवाई जाएगी और ये आपके लिए बहुत ही शानदार अपडेट रहेगी। तो यहाँ पर देख लीजिएगा, इसका जो एडवर्टाइजमेंट रिलीज किया गया था वो किया गया था ट्वेंटी सिक्स सितंबर। ठीक है, इनकी 26 सितंबर को इसका जो एडवर्टाइजमेंट है वो रिलीज़ किया गया है। इंटरव्यू के आधार पर आपकी भर्ती होगी, यानी कि आपका यहाँ पर कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम नहीं होगा। All India Institute of Medical Science Raipur की तरफ से जो वैकेंसी है वो आपको देखने को मिल जाएगी। ठीक है, ऑफिशियल वेबसाइट की अगर मैं यहाँ पर चर्चा करूँ तो AIIMS Raipur dot E D U dot in क्या है, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट आपको यहाँ पर दी गई है। आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से ही जो सभी अपडेट हैं, जिस वैकेंसी से रिलेटेड जितने भी इंफॉर्मेशन हैं वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। ठीक है, उसके बाद में यहाँ पर देख लीजिएगा, कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस आपको यहाँ पर प्रोवाइड किए गए हैं कि आपको यहाँ पर जो वैकेंसी है वो एप्लीकेशन फॉर्म को किस प्रकार से आपको अप्लाई करना होगा और आपको किस प्रकार से इस फॉर्म को भरना है। ठीक है, तो सबसे पहले हम यही चर्चा करेंगे कि एप्लीकेशन फॉर्म को आप कैसे भरेंगे। तो एप्लीकेशन फॉर्म को जो भी इंटरेस्टिंग कैंडिडेट है इनकी आपको यहाँ पर देख लीजिएगा, जिस टाइम आपका इंटरव्यू होगा उस टाइम आपको कम्प्लीटली जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो आप सभी को वहाँ पर लेके जाने हैं। डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से लेके जाने हैं उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। सबसे पहले देख लीजिएगा पोस्ट की डिटेल अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो आपको प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर की जो पोस्ट है वो आपको देखने को मिल जाएगी। ठीक है, इसके अंदर एसेंशियल क्वालिफिकेशन आपकी क्या रहेगी, तो एसेंशियल क्वालिफिकेशन रहेगी बैचलर डिग्री वाले candidate, life science, social work, public health या फिर नर्सिंग वाले जो कैंडिडेट है वो इस वैकेंसीज को क्या कर सकते हैं, यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि जिन्होंने नर्सिंग के अंदर जिन्होंने नर्सिंग के अंदर डिग्री और डिप्लोमा कर रखा है, चाहे उन्होंने जीएनएम की हो चाहे उन्होंने बीएससी की डिग्री और डिप्लोमा कर रखा है, जैसे जीएनएम वाले जो कैंडिडेट हैं वो भी इस वैकेंसीज के लिए एलिजिबल्स रहेंगे। बीएससी नर्सिंग वाले जो कैंडिडेट हैं वो भी इस वैकेंसीज के लिए एलिजिबल्स रहेंगे। पोस्ट बीएससी नर्सिंग कैंडिडेट हैं वो भी एलिजिबल्स रहेंगे और इंटरेस्टिंग है और एमएससी नर्सिंग कैंडिडेट अप्लाई करना चाहते हैं तो वो भी क्या होंगे, इस वैकेंसीज के लिए एलिजिबल्स रहेंगे। यानी कि जीएनएम, बीएससी, पोस्ट बीएससी और एमएससी सभी कैंडिडेट क्या रहेंगे, नर्सिंग के अंदर जिन्होंने डिग्री और डिप्लोमा कर रखा है वो सभी कैंडिडेट इस वैकेंसीज के लिए क्या रहेंगे, यहाँ पर एलिजिबल्स रहेंगे। एज लिमिट की अगर मैं आपको यहाँ पर बात करूँ तो इसकी एज लिमिट आपको देखने को मिलेगी पैंतीस ईयर, इनके थर्टी फाइव ईयर आपको यहाँ पर जो मैक्सिमम एज लिमिट है वो आपको देखने को मिल जाएगी। लेकिन आपको साथ में बता दूं इसके अंदर आपको एज रिलैक्सेशन भी आपको प्रोवाइड करवाया जाएगा, यानी कि गवर्नमेंट रूल के हिसाब से जो आपका एज रिलैक्सेशन है वो आपका एज रिलैक्सेशन यहाँ पर देखने को मिलेगा। जैसे एग्जांपल ओबीसी जो कैटेगरी है, ओबीसी कैटेगरी के लिए आपको थ्री ईयर का जो रिलैक्सेशन है वो आपका रहता है। पीडब्ल्यूडी जो कैंडिडेट है, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए आपको टेन ईयर का रिलैक्सेशन रहेगा और जो एससी और जो एसटी कैंडिडेट हैं उनके लिए आपको फाइव ईयर का, ठीक है। इस प्रकार से आपको जो एज रिलैक्सेशन है वो आपका यहाँ पे क्या किया जाएगा, प्रोवाइड करवाया जाएगा। उसके बाद में कुछ टर्म एंड कंडीशंस भी आपको यहाँ पर प्रोवाइड की गई हैं, ठीक है। लीव रूल्स भी आपको यहाँ पर दिए गए हैं, सभी अपडेट आपको यहाँ पर अवेलेबल कराए गए हैं कि आपको कम्प्लीटली जो गवर्नमेंट रूल के हिसाब से जो आपके लीव रूल वगैरह रहते हैं, जितनी भी अपडेट रहती है वो सभी अपडेट आपको यहाँ पर इस सुविधा, जितने भी सुविधा है वो सभी सुविधा आपको देखने को मिल जाएंगी। तो ये आपकी जो पोस्ट है, कौन कौन कैंडिडेट एलिजिबल्स हैं वो उस वैकेंसीज के बारे में डिटेल में चर्चा करेंगे। अब बात करेंगे कि आपको यहाँ पर इंटरव्यू कहाँ देने जाना है। सबसे पहले और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि आपका जो इंटरव्यू है वो आपका इंटरव्यू कहाँ लगेगा, उसका टाइम आपका क्या रहने वाला है और साथ में आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं, ये सभी अपडेट भी आपको इस वीडियो के अंदर मिलेंगी। तो आपको इस वीडियो अपडेट के बारे में यहाँ पर देख लेते हैं। सबसे पहले आपका इंटरव्यू रहेगा सेवन अक्टूबर, यानी कि सात अक्टूबर को आपका जो इंटरव्यू है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ पर रिपोर्ट करना है ग्यारह ए एम के ऊपर, यानी कि सात अक्टूबर को आपको यहाँ पर क्या है, आपका जो इंटरव्यू है वो आपको देखने को मिलेगा। तो आपका जो रिपोर्टिंग टाइम यहाँ पर रहने वाला है वो रिपोर्टिंग टाइम आपका रहेगा ग्यारह ए एम, ठीक है, यानी कि ग्यारह ए एम को आपको क्या करना होगा, यहाँ पर रिपोर्ट करना होगा। पहले से अगर मैं बात करूँ किस डिपार्टमेंट के अंदर और कहाँ पर आपको इंटरव्यू देना है, तो department of the pulmonary medicine, gate number चार, block D, first floor, room number एक सौ पाँच के एम्स रायपुर के अंदर आपको क्या करना होगा, जो इंटरव्यू है वो आपका यहाँ पर देना होगा, ठीक है। यानी कि जो आपकी एम्स रायपुर है, एम्स रायपुर के अंदर ही आपको जो इंटरव्यू है वो आपको देना है। अब बात करेंगे कि आपको इसके साथ साथ में क्या क्या चीज़ें आपको लेके जानी है। तो इसमें देख लीजिएगा, जो भी कैंडिडेट है, जो भी कैंडिडेट इंटरव्यू के लिए आ रहे हैं उनको आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स, ठीक है, जितने भी आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स हैं वो सभी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स आपको वहाँ पर साथ लेके आने हैं। साथ में आपको बता दूं, जीरोक्स कॉपी का एक सेट आपको कम्प्लीटली लेके आनी है, जिसके अंदर आपको टेंथ की मार्कशीट रहेंगी, ट्वेल्थ की मार्कशीट रहेंगी और आपने नर्सिंग के अंदर जो भी अगर डिप्लोमा और डिग्री किया है वो आपकी रहेंगी, ठीक है। उसके बाद में आपका आधार कार्ड रहेगा और इसमें आपको मूल और जाति रहेंगी। ये सारी जो एक क्या है, एक जेरोक्स कॉपी का आपको जो सेट है वो आपको यहाँ पर कम्प्लीटली लेके आना होगा। इनको सभी को सेल्फ अटेस्टेड करना होगा, ठीक है। ये आपको लेके आने हैं और साथ में आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स भी आपको लेके जाने हैं, क्योंकि ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स क्यों लेके जाएंगे वो देख लीजिएगा। ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स इसलिए लेके जाएंगे क्योंकि वहाँ पर आपका तुरंत ही क्या हो जाएगा, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन हो जाएगा, यानी कि आपका डीवी वहाँ पर क्या करा लिया जाएगा, कंप्लीटली करा लिया जाएगा। और डीवी कंप्लीट कराकर आपको फाइनल स्टेप के अंदर, ठीक है, यानी कि फाइनल स्टेप के अंदर कितने कैंडिडेट वहाँ पर आते हैं, किस हिसाब से इंटरव्यू देने आते हैं, उसके बाद में आपको वहाँ पर उसी दिन आपको ज्वाइनिंग की अपडेट भी बता दी जाएगी कि आपकी जो ज्वाइनिंग है वो आपकी क्या रहने वाली है इस वैकेंसी से रिलेटेड, कि आपकी ज्वाइनिंग थोड़ा लेट होगी या फिर आपको इमीडिएटली जो ज्वाइनिंग है वो आपकी दी जाएगी, वो सारी अपडेट वहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। तो ये आपकी एम्स की तरफ से वैकेंसी आपको प्रोवाइड की गई थी, यानी कि एम्स रायपुर की तरफ से आपको जो वैकेंसी है वो आपकी होने वाली है, ठीक है। यानी कि एम्स रायपुर की तरफ से वैकेंसी आपको देखने को मिल रही है। इसी प्रकार से सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपकी ये है कि आपकी ये मेरिट के आधार पर भर्ती रहेगी, ठीक है। यानी कि जो ये एम्स रायपुर की भर्ती है ये आपकी मेरिट के आधार पर रहेगी, इसके अंदर आपका कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम है वो आपका नहीं होने वाला है, यानी कि बिना कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम के आपकी भर्ती करवाई जाएगी। और ये आपके लिए क्या रहने वाला है, सबसे इम्पोर्टेंट जो अपडेट है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, ठीक है। तो इस वैकेंसीज के बारे में आप सभी को यहाँ पर कम्प्लीटली जो इन्फॉर्मेशन हैं वो आपको मिल चुकी हैं, कम्प्लीटली अपडेट आपको मिल चुकी है। साथ में मैं आपको बता दूं एक सबसे बड़ी खबर निकल कर आ रही है नॉर्सेट एट से रिलेटेड, ठीक है। यानी कि नॉर्सेट एट से रिलेटेड यहाँ पर जो खबर है वो ये निकल कर आ रही है कि इस बार क्या हो सकता है, पोस्ट कितनी होंगी, ठीक है। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़, कुछ साथी ये कमेंट कर रहे थे कि क्या एग्जाम पैटर्न के अंदर बदलाव आएगा या नहीं आएगा। ये सबसे इम्पोर्टेंट और जो सबसे बड़ा सवाल आपको देखने को मिलेगा, क्या नॉर्सेट फाइव जो नॉर्सेट एट है, ठीक है, जो नॉर्सेट एट है इसके अंदर आपको क्या बदलाव देखने को मिलेगा। कुछ साथियों के कमेंट आ रहे थे कि सर क्या बदलाव हो रहा है नॉर्सेट के अंदर, तो उस चीज़ के बारे में भी आपको मैं बहुत ही जल्द अपडेट प्रोवाइड करवाऊंगा। क्या वास्तविकता में नॉर्सेट के अंदर बदलाव हो रहा है या नहीं हो रहा है, या फिर बदलाव हो रहा है तो क्या बदलाव हो रहा है, ठीक है। इस चीज़ के बारे में आपको डिटेल वीडियो बहुत ही जल्द आपको इस चैनल के माध्यम से मिलेगी। कंप्लीटली इन्फॉर्मेशन के साथ आपको यहाँ पर वीडियो प्रोवाइड करवाऊंगा। तो जो भी मेरे प्यारे साथी इस चैनल के साथ नए जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। साथ में वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल के अंदर, अपने दोस्तों के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा फैला दीजिएगा, जिससे आप सभी के पास ऐसे ही अपडेटेड वीडियो मैं आपके पास टाइम से लाता रहूँगा। बाकी आपको मिलते हैं वो नई अपडेट के साथ, नई वीडियो के साथ। जय हिंद, जय।